इसके पहले भी तो jhanak के साथ हादसा हुआ था, इसके पहले भी तो jhanak इस पूरी दुनिया में अकेली पड़ चुकी थी। अरे इसके पहले भी तो jhanak को कई लोगों के ताने सुनने पड़े थे, लेकिन अनिरुद्ध तब तुम कहाँ थे? क्या तब तुम jhanak के साथ खड़े थे? नहीं, तब ये आदित्य कपूर खड़ा था। यही आदित्य कपूर ने jhanak को इंसाफ दिलाया था। तो फिर भला अनिरुद्ध आज तुम आकर आदित्य कपूर के सामने ये कहते हो कि तुम jhanak के लिए कितने भी पैसे दे दोगे, jhanak का तुम ख्याल रख लोगे, आदित्य कपूर को अस्पताल से जाने बोल रहे हो। अरे अनिरुद्ध तुम किस हक से बोल रहे हो? चलो ये मान लेते हैं कि कभी तुम्हारी शादी हुई थी jhanak के साथ और कहीं ना कहीं तुम्हारे दिल में jhanak के लिए फीलिंग्स है, लेकिन क्या कभी तुमने जानने की कोशिश की कि अब तुम अर्शी के साथ रह रहे हो, इस बात से jhanak को क्या कुछ फर्क पड़ रहा होगा? जब तुम अर्शी के साथ यहां पे आए थे और तुम्हें वापस देखा jhanak ने, तो सोचो jhanak के ऊपर क्या कुछ असर पड़ रहा होगा। क्या कभी तुम्हें इस बात से कोई फर्क पड़ रहा है अनिरुद्ध? बेशक ही नहीं पड़ रहा होगा, क्योंकि तुम्हें पता ही नहीं है, क्योंकि तुम ना jhanak को कभी समझ ही नहीं पाए हो। और आदित्य कपूर ना अब कहीं ना कहीं jhanak के लिए एक सहारा बन चुका है और आदित्य कपूर और jhanak के बीच में अच्छी केमिस्ट्री भी बन सकती है और कहीं ना कहीं इनके बीच में विश्वास का रिश्ता बन सकता है, क्योंकि ना आदित्य कपूर ने jhanak का विश्वास जीता है, jhanak को उस समय हाथ दिया, उस समय साथ दिया jhanak का, जब इस पूरी दुनिया में jhanak का सभी ने साथ छोड़ दिया था। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है Times Of Media में, जहां पर मैं वेणु कुमार आपके अपने ही पसंदीदा शो jhanak से जुड़े एक और अपडेट को लेकर आप सभी के सामने हाजिर हूं। जहां पर मैं आपको बता दूं ना कि अब ना आदित्य कपूर अपने नेक्स्ट लेवल पर आ चुका है, क्योंकि आदित्य कपूर को यह बात समझ आ चुकी है कि कोई तो है जो बार बार jhanak को इस शो में दिक्कतें दे रहा है, कोई तो है जो ये नहीं चाहता है कि jhanak ना अपने सपनों को पूरा करे, और कोई नहीं बल्कि आदित्य कपूर ये भी समझ चुके हैं ये कहीं ना कहीं बृजभूषण साहब ही हैं। लेकिन आज जब स्टेज में एक बार फिर से बृजभूषण के साथ सृष्टि मैडम भी बकबक करने लगी थी, तो आदित्य कपूर को थोड़ा सा शक होने लगा, या फिर यूं कहें कि आदित्य कपूर थोड़ा सा कंफ्यूज होने लगा कि भाई आज तक jhanak का ये जो दुश्मन था बृजभूषण था, ये बृजभूषण खरी खोटी सुना रहा था jhanak को और यही jhanak के खिलाफ कैरेक्टर पर सवाल उठा रहा था, उसकी माँ के बारे में बात बोल रहा था। लेकिन अब ये मोहतरमा कौन है जो अलग से आई है, जिसके बाद उसे इस बात का पता चलता है कि ये जो है ना अनिरुद्ध, इसकी सास है ये सृष्टि, क्योंकि सृष्टि ने खुद ही अपना इंट्रोडक्शन दिया था स्टेज के ऊपर और साथ ही साथ उन्होंने ये भी कह दिया था कि भाई ये जो jhanak है ना ये अनिरुद्ध की कभी ना कभी कोई एक्स लवर या कुछ भी थी। ये बात कहीं ना कहीं आदित्य कपूर को पता है। जिसके बाद आदित्य कपूर को जब ये पता चलता है कि भाई सृष्टि, अर्शी और अनिरुद्ध सभी लोग एक साथ हैं, यानी अब आदित्य कपूर को ये लगने लगा है कि ये लोग शो में पार्टिसिपेट नहीं करने बल्कि बृजभूषण के बुलाने पर आए हैं और ये सभी लोग मिलकर ना jhanak को दिक्कतें देना चाहते हैं, jhanak के सामने मुसीबतें खड़ा करना चाहते हैं। और इसीलिए जब ये बात समझ आ जाती है आदित्य कपूर को, तो अब आदित्य कपूर ना एक्शन मोड में आ चुका है। बेशक ही आदित्य कपूर ऐसा करना नहीं चाहता है, लेकिन jhanak के लिए अब आदित्य कपूर किसी भी हद तक जा सकता है। और हम ऐसा इसलिए कह रहे हैं क्योंकि आपको ये बात जानकर हैरानी होगी कि jhanak बिना अब अनिरुद्ध से धीरे धीरे नफरत करने लगेगी। अनिरुद्ध और jhanak के बीच में धीरे धीरे सब कुछ खत्म हो रहा है दोस्तों, और कहीं ना कहीं ये सब कुछ jhanak ने नहीं बल्कि अनिरुद्ध ने खुद ही से खत्म किया।
अरे आज भी वो अर्शी से परमिशन लेकर अस्पताल आता है ये, और ये बोलता है कि वो तुम्हारी बहन है, जाओ मीडिया वाले देख रहे हैं, दुनिया क्या सोचेगी। अरे इसलिए आ रहे अनिरुद्ध, क्या तुम्हारे दिल में थोड़ी सी भी फीलिंग्स नहीं बची jhanak के लिए? क्या इस वास्ते तुम jhanak को देखने नहीं आ सकते? या तुम इस वास्ते आओगे कि दुनिया देख रही है, वो अर्शी की बहन है, अर्शी नहीं आई है, मैं चले जाता हूँ, फॉर्मेलिटी निभा लेता हूँ, पैसे हैं पैसे दे देता हूँ, मेरी जिम्मेदारी है। क्या फालतू बातें कर रहे हो यार अनिरुद्ध। और कहीं ना कहीं अनिरुद्ध तुम्हें यह भी पता है कि तुम ये जो सब कुछ कर रहे हो ना, तुम अपने दिल से नहीं कर रहे हो, जाने अनजाने में अपने दिमाग को ना दिल से कनेक्ट कर चुके हो और कहीं ना कहीं दिमाग को अपने दिल के ऊपर हावी होने दे रहे हो। एक प्रैक्टिकल के तौर पर ना कहा जाए तो तुम ये सारी चीज़ें ना सिर्फ और सिर्फ मजबूरी में कर रहे हो, अर्शी को दिखाने के लिए, अर्शी से डर के मारे, अर्शी से कहीं रिश्ता ना टूट जाए, अर्शी के साथ फिर से कोई ट्रॉमा ना हो जाए, अर्शी फिर खुद को कुछ कर ना ले और ये सारी के बीच में तुम्हारा परिवार की इज्जत की धज्जियां ना उड़ जाए। सिर्फ यही तो डर है अनिरुद्ध तुम्हें। लेकिन तुम्हें क्या इस बात का डर नहीं है कि jhanak तुम्हारी ज़िंदगी से हमेशा के लिए चले जाएगी? क्या अनिरुद्ध तुम्हें इस बात का डर नहीं है कि jhanak के दिल में तुम्हारे लिए थोड़ी सी जो भी फीलिंग्स थी वो भी खत्म हो जाएगी? क्या अनिरुद्ध तुम्हें इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता कि अब jhanak के दिल से तुम उतर चुके हो? या फिर यूं कहें कि क्या अनिरुद्ध तुम्हें फर्क नहीं पड़ता कि अब jhanak और तुम हमेशा हमेशा के लिए अलग हो रहे हो और jhanak के दिल में अब किसी और नए के लिए जगह बनने वाली है? कहीं ना कहीं ऐसा ही होगा, क्योंकि मेकर्स भी समझ चुके हैं कि अब ना jhanak और अनिरुद्ध के बीच में कुछ नहीं होने वाला है और इनके बीच की केमिस्ट्री भी नहीं बन रही है और कहीं ना कहीं अर्शी इस तरीके से मजबूर करने लगी है यहाँ पे अनिरुद्ध को कि अनिरुद्ध चाह कर भी ना jhanak के पास नहीं आ पाता है। तो कुल मिलाकर ये कहना गलत नहीं होगा कि अनिरुद्ध की कहानी को jhanak के साथ अब जोड़ना बंद कर देते हैं। इसीलिए जब आदित्य कपूर को यह बात पता चलती है कि भाई पहले बृजभूषण था जो jhanak को मुसीबत देता था, jhanak के सामने रोड़े लाता था, jhanak को सपने पूरा नहीं करने दे रहा था, इस शो से बाहर करना चाहता था, इसी बृजभूषण के बगल में आकर खड़े हो जाती है मोहतरमा सृष्टि जो कि अनिरुद्ध की सास है, और अनिरुद्ध की पत्नी को देखो जो कि अर्शी जो इस शो में पार्टिसिपेट करने आई है। यानी कुल मिलाकर आदित्य कपूर को यह लगने लगा कि इन सभी ने मिलकर ना एक प्लॉट बना लिया कि सृष्टि और बृजभूषण jhanak को बाहर करेंगे और ये लोग अपनी बेटी को शो में लेके आएंगे और इस शो को जीतकर चले जाएंगे। वाह भाई वाह। और मैं बताऊं दोस्तों, ये कोई प्लॉट नहीं है जो आदित्य कपूर ने सोचा, अरे ये सच्चाई है, यही सच्चाई है। सृष्टि ने जब देखा कि आज jhanak सारे तरीके से डांस कर सकती है तो भाई उसे अब शो से बाहर करने के बारे में सोच रही है। और सृष्टि को यह पता है कि अब कोई भी इस दुनिया में आ जाए, उसकी बेटी भी क्यों ना आ जाए, वो jhanak को नहीं हरा सकती है, क्योंकि jhanak सिर्फ और सिर्फ क्लासिकल, बॉलीवुड या कुछ नहीं, jhanak को सारे डांस फॉर्म्स आते हैं, आप सांस्कृतिक कह लो, जो भी कह लो, सारे चीज़ आते हैं। और jhanak के इस टैलेंट को देख कर ना सृष्टि डर गई है। सृष्टि को इनसिक्योरिटी फील हो रही है कि कब उसकी बेटी कैसे जीतेगी। इसीलिए अब इस बात का ना सॉल्यूशन निकालने के लिए ये लोग jhanak को बाहर निकालना चाहते थे। लेकिन जब आदित्य कपूर साहब आते और आदित्य कपूर के बाद पता चलने वाला है कि भाई अब ना jhanak को फिर से स्लीपिंग पिल्स उसके पानी में मिला कर दिया गया ताकि वो नींद आ जाए उसे और बेहोशी की हालत में डांस ना कर पाए।
और जब इस बात का सच पता चलेगा तो बेशक ही आदित्य कपूर ना इन सभी को जेल में डाल देगा और बेशक ही आदित्य कपूर स्ट्रिक्ट एक्शन जरूर लेगा। ना ही वो अनिरुद्ध है और ना ही वो किसी की तरह डरने वाला है। उसके पास सोर्स है, वो बॉलीवुड का एक बड़ा हस्ती है, इसीलिए उसे पता है कि भाई इंडस्ट्री में इन लोगों के साथ कैसे डील करनी है और इसीलिए इन सभी के साथ डील करके इनके ऊपर ना आदित्य कपूर स्ट्रिक्ट एक्शन लेगा। और मैं बताऊं दोस्तों, जब तक इनके ऊपर कोई एक स्ट्रिक्ट एक्शन ना लेना तो इनका कुछ नहीं हो सकता, क्योंकि पिछले बार तो jhanak ने सृष्टि को बचा लिया था, अर्शी को बचा लिया था और कहीं ना कहीं अनिरुद्ध जो है आज भी चमचा बना हुआ है इन्हीं का। तो कुल मिलाकर एक तो कोई ऐसा होना चाहिए ना जो jhanak के साथ रहे, jhanak के साथ रह के उसके खिलाफ आ रहे दुश्मनों का भांडाफोड़ करे और jhanak के सारे दुश्मनों के खिलाफ स्ट्रिक्ट एक्शन ले। और शायद अब कहानी में वो हीरो बनने वाला है हमारे आदित्य कपूर, जो ऑलरेडी इंडस्ट्री में हीरो है और अब वो jhanak की जिंदगी का असली हीरो बनने वाला है। यानी कुल मिलाकर अब jhanak और आदित्य कपूर की कहानी धीरे धीरे आगे बढ़ सकती है। तो क्या आपको इससे कोई आपत्ति है? क्या आप चाहते हैं कि वाकई आदित्य कपूर और jhanak की कहानी आगे बढ़े, या अभी भी आप अनिरुद्ध और jhanak को एक साथ देखना चाहते हैं? आपको क्या लगता है, आपकी क्या प्रतिक्रिया, आपके क्या सुझाव है, कमेंट के जरिए जरूर बताइएगा। ये थी दोस्तों आपके पसंदीदा शो jhanak जुड़ी एक बड़ी अपडेट। मैं उम्मीद करूंगा आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी होगी। यदि बेशक वीडियो अच्छी लगी होगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें दोस्तों आपके अपने YouTube channel Times Of Media को, ताकि आप अपने पसंदीदा शो jhanak जुड़े सारे अपडेट को सबसे पहले पा सकें। मैं वेणु कुमार जल्द ही आपके साथ मिलूंगा jhanak के एक और अपडेट के साथ। तब तक मुझे अलविदा दे और देखते रहे स्क्रीन पर मौजूद इन वीडियोस को, और साथ ही साथ देखते रहे jhanak को स्टार प्लस पर और any time Disney plus Hotstar पर। Bye bye, take care.